प्यारे विद्यार्थियों, नमस्कार। आशा करती हूँ कि आप सब तंदुरुस्त होंगे और पढ़ाई के प्रति आप सबका उत्साह कायम होगा। बच्चों, आज हम सातवीं कक्षा के विज्ञान का अध्याय 11 जंतुओं और पादपों में परिवहन पढ़ेंगे। सबसे पहले हम यह जानेंगे कि हम पहले क्या सीख चुके हैं। सभी जीवों को जीवित रहने के लिए भोजन और आवास स्थान की आवश्यकता होती है। मनुष्य के शरीर में कौन सा अंग सदैव धड़कता रहता है? पादप मृदा से जल कैसे प्राप्त करते हैं? बच्चों, अब हम देखते हैं कि इस अध्याय में हम क्या सीखेंगे। परिसंचरण तंत्र, जंतुओं में उत्सर्जन, पादपों में पदार्थों का परिवहन। सबसे पहले हम परिसंचरण तंत्र के बारे में जानेंगे। परिसंचरण तंत्र रक्त यानी कि रुधिर, रक्त वाहिनियां और हृदय से मिलकर बनता है। ये शरीर में सभी पदार्थों को अन्य भागों तक पहुंचाता है। जब आपके शरीर में किसी भाग पर चोट लग जाती है या कोई हिस्सा कट जाता है तो क्या होता है? रक्त बहने लगता है। लेकिन बच्चों, रक्त है क्या? रक्त वह तरल पदार्थ या द्रव पदार्थ है जो रक्त वाहिनियों में प्रवाहित होता है। यह पचे हुए भोजन को क्षुद्रांत अर्थात छोटी आंत से शरीर के अन्य भागों तक ले जाता है। फेफड़ों से ऑक्सीजन को भी रक्त ही शरीर की सभी कोशिकाओं तक लेकर जाता है। रक्त शरीर में से अपशिष्ट पदार्थों को बाहर निकालने के लिए उनका भी परिवहन करता है। तो रक्त एक द्रव है। इस द्रव में भिन्न-भिन्न प्रकार की कोशिकाएं मौजूद होती हैं। रक्त का द्रव भाग प्लाज्मा कहलाता है।
इस प्लाज्मा में तीन प्रकार की कोशिकाएँ होती हैं। सबसे पहली कोशिकाएँ हैं लाल रक्त कोशिकाएँ। लाल रक्त कोशिकाएँ लाल रंग की हैं क्योंकि इनमें एक लाल वर्णक पाया जाता है, जिसे हीमोग्लोबिन कहते हैं। हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन को अपने साथ संयुक्त करके शरीर के सभी अंगों, सभी कोशिकाओं तक परिवहन करता है। हीमोग्लोबिन की उपस्थिति के कारण ही रक्त का रंग लाल होता है। रक्त में दूसरे प्रकार की कोशिकाओं का नाम है श्वेत रक्त कोशिकाएँ, या जिन्हें हम कहते हैं व्हाइट ब्लड सेल्स। ये कोशिकाएँ उन रोगाणुओं को नष्ट करती हैं जो हमारे शरीर में प्रवेश करते हैं और हमें नुकसान पहुँचाने की कोशिश करते हैं। तीसरे प्रकार की कोशिकाएँ हैं पट्टिकाणु या प्लेटलेट्स। चोट लगने पर जब हमारे शरीर से रक्त बहने लगता है तो आपने देखा ही होगा कि थोड़ी देर बाद ये अपने आप रुक जाता है। रुकता इसलिए है क्योंकि चोट वाले स्थान पर रक्त का एक जाल बन जाता है, जिसे हम लोग कहते हैं रक्त का थक्का बन जाता है। और यह रक्त का थक्का पट्टिकाणु या प्लेटलेट्स की उपस्थिति के कारण ही बनता है। हमारे शरीर में विभिन्न प्रकार की रक्त वाहिनियाँ भी होती हैं, जो रक्त को शरीर में एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाती हैं। ये वाहिनियाँ दो प्रकार की हैं, धमनियाँ और शिराएँ। धमनियाँ हृदय से ऑक्सीजन समृद्ध रक्त को शरीर के सभी भागों में ले जाती हैं। क्योंकि यहाँ रक्त प्रवाह तेज़ी से होता है और अधिक दाब पर होता है, अतः धमनियों की दीवारें मोटी और प्रत्यास्थ होती हैं। वे रक्त वाहिनियाँ जो कार्बन डाइऑक्साइड समृद्ध रक्त को शरीर के सभी भागों से वापस हृदय तक ले आती हैं, शिराएँ कहलाती हैं। शिराओं की भित्तियाँ अपेक्षाकृत पतली होती हैं, क्योंकि यहाँ पर रक्त कम दाब के साथ प्रवाहित होता है।
शिराओं में वॉल्व पाए जाते हैं, जो रक्त को एक ही दिशा में, अर्थात शरीर के अंगों से हृदय की ओर ही प्रवाहित होने देते हैं। धमनियों में वॉल्व नहीं पाए जाते। धमनियाँ अन्य छोटी-छोटी वाहिनियों में विभाजित हो जाती हैं। ऊतकों में पहुंचकर वह पुनः अत्यधिक पतली नलिकाओं में विभाजित हो जाती हैं, जिन्हें केशिकाएँ कहते हैं। केशिकाएँ पुनः मिलकर शिराओं को बनाती हैं, जो रक्त को हृदय तक ले जाने का कार्य करती हैं। अब जानते हैं हृदय के बारे में। हृदय वह अंग है जो रक्त के द्वारा पदार्थों के परिवहन के लिए एक पंप के रूप में कार्य करता है। यह निरंतर धड़कता रहता है। हृदय हमारे शरीर की वक्ष गुहा में स्थित होता है। इसका निचला सिरा थोड़ा बाईं ओर झुका रहता है। हृदय का आमाप हमारी मुट्ठी के बराबर होता है। मानव हृदय चार कक्षों में बटा होता है। ऊपरी दो कक्ष दायां और बायां आलिंद कहलाते हैं, जबकि निचले दो कक्ष दायां और बायां निलय कहलाते हैं। वॉल्व रक्त के प्रवाह को उल्टे दिशा में बहने से रोकते हैं, जो आलिंद और निलय के बीच उपस्थित होते हैं। चलिए देखते हैं रक्त का परिवहन किस प्रकार होता है। छोटी-छोटी शिराएँ मिलकर महाशिरा बनाती हैं। महाशिरा से कार्बन डाइऑक्साइड समृद्ध रक्त, जो कि शरीर के विभिन्न अंगों से आया है, दाएँ आलिंद में आता है और दाएँ आलिंद से दाएँ निलय में जाता है। दायां निलय इस रक्त को पंप करके पल्मोनरी आर्टरी या फुफ्फुसीय धमनी में भेजता है। फुफ्फुसीय धमनी इस रक्त को फुफ्फुस या फेफड़ों तक ले जाती है।
यहाँ फेफड़ों में रक्त में से कार्बन डाइऑक्साइड निकलती है और ऑक्सीजन ग्रहण की जाती है। अब रक्त ऑक्सीजन समृद्ध हो जाता है। यह ऑक्सीजन समृद्ध रक्त अब फुफ्फुसीय शिरा या पल्मोनरी वेन की सहायता से बाएँ आलिंद में लाया जाता है। बाएँ आलिंद से यह बाएँ निलय में जाता है और बाएँ निलय से यह ऑक्सीजन समृद्ध रक्त महाधमनी या अयोटा की सहायता से शरीर के विभिन्न भागों में पहुँचाया जाता है। इस प्रकार हृदय में रक्त का परिसंचरण लगातार होता रहता है। हृदय स्पंद। हृदय के कक्ष की भित्तियाँ पेशियों की बनी होती हैं। यह पेशियाँ लयबद्ध रूप से संकुचन और विश्रांति करती हैं, अर्थात फैलती हैं। यह लयबद्ध संकुचन और उसके बाद होने वाली लयबद्ध विश्रांति दोनों मिलकर हृदय स्पंद या हार्ट बीट कहलाते हैं। चिकित्सक हमारे हार्ट बीट को चेक करने के लिए स्टेथोस्कोप का उपयोग करते हैं। स्टेथोस्कोप हृदय स्पंद की ध्वनि को आवर्धित करके चिकित्सकों को सुनाई देता है। चलिए बच्चों, अब हम मानव उत्सर्जन तंत्र के बारे में पढ़ते हैं। सजीवों के द्वारा कोशिकाओं में निर्मित होने वाले अपशिष्ट पदार्थों को बाहर निकालने के प्रक्रम को उत्सर्जन कहा जाता है। उत्सर्जन में भाग लेने वाले सभी अंग मिलकर उत्सर्जन तंत्र बनाते हैं। रक्त में उपस्थित अपशिष्ट पदार्थों को शरीर से लगातार बाहर निकाला जाना चाहिए, नहीं तो ये रक्त में इकट्ठे होकर हमारे शरीर पर हानिकारक प्रभाव डाल सकते हैं। लेकिन ये अपशिष्ट पदार्थ शरीर के बाहर किस प्रकार से निकाले जाते हैं?
इसके लिए रक्त को छानने की व्यवस्था की आवश्यकता होती है और यह व्यवस्था वृक्क, गुर्दे या हम कह सकते हैं किडनी में उपस्थित रक्त कोशिकाओं द्वारा उपलब्ध की जाती है। जब रक्त दोनों वृक्कों में पहुँचता है तो इसमें उपयोगी और हानिकारक दोनों ही प्रकार के पदार्थ होते हैं। उपयोगी पदार्थ रक्त में पुनः अवशोषित कर लिए जाते हैं, जबकि हानिकारक पदार्थ जो जल में घुल जाते हैं, वह अपशिष्ट पदार्थ मूत्र के रूप में पृथक कर लिए जाते हैं। वृक्कों से मूत्र मूत्र वाहिनियों से होता हुआ मूत्राशय में जाता है। मूत्रवाहिनियां नली या पाइप के आकार की होती हैं। मूत्राशय में मूत्र कुछ समय के लिए संचित रहता है। मूत्राशय एक पेशीय नली के द्वारा जुड़ा होता है, जिसे मूत्रमार्ग कहते हैं। मूत्रमार्ग का दूसरा सिरा खुला होता है, जिसे हम मूत्ररंध्र कहते हैं और इसके द्वारा ही मूत्र शरीर से बाहर निकाल दिया जाता है। तो इस प्रकार वृक्क, मूत्रवाहिनियां, मूत्राशय और मूत्रमार्ग सम्मिलित रूप से उत्सर्जन तंत्र बनाते हैं। चलिए बच्चों, अब हम देखते हैं कि पादपों में पदार्थों का परिवहन किस प्रकार होता है। बच्चे, पादप अपनी मूलों या जड़ों के द्वारा मिट्टी से जल और खनिज लवणों को अवशोषित करते हैं और पौधे के प्रत्येक भाग तक पहुंचाते हैं। पौधों में पत्ते यानी कि लीव्स, जल और कार्बन डाइऑक्साइड का उपयोग करके प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के द्वारा अपना भोजन बनाते हैं। पादप जड़ों के द्वारा जल और खनिज पदार्थों को सोखते हैं। जड़ों में या मूलों में मूल रोम होते हैं। ये मूल रोम जल में घुले हुए खनिज पदार्थों को अवशोषित करने के लिए मूलों की सतह को बढ़ा देते हैं।
जब सतही क्षेत्रफल बढ़ जाता है तो मूल रोमों के द्वारा जल और खनिज पदार्थ पौधों के अंदर पहुँच जाते हैं। मूल रोम मिट्टी के कणों में मौजूद जल के संपर्क में रहते हैं। पादपों में मिट्टी में से जल और पोषक तत्वों का परिवहन करने के लिए पाइप जैसी नलियाँ होती हैं, जिन्हें हम वाहिकाएँ कहते हैं। ये वाहिकाएँ विशेष प्रकार की कोशिकाओं से बनी होती हैं, जो कि पौधों का संवहन ऊतक बनाती हैं। ऊतक कोशिकाओं का वह समूह होता है जो किसी भी जीव में किसी विशेष कार्य को संपादित करता है। जल और खनिज पदार्थों के परिवहन के लिए पादपों में जो संवहन ऊतक होता है, उसे जाइलम कहा जाता है। जाइलम चैनल्स और नलियों का एक निरंतर सतत जाल बनाता है, जो जड़ों को तने और शाखाओं के माध्यम से पत्तियों तक जोड़ता है। और इस तरह बना यह तंत्र पूरे पादप में जल का परिवहन करता है। पौधों में पत्ते भोजन का संश्लेषण करते हैं। भोजन को पादपों के सभी भागों में ले जाया जाता है। यह कार्य भी एक संवहन ऊतक के द्वारा किया जाता है, जिसे फ्लोएम कहते हैं। तो बच्चों, इस प्रकार जाइलम और फ्लोएम पादपों में पदार्थों का परिवहन करते हैं। बच्चों, आप पहले भी पढ़ चुके हैं कि पौधे वाष्पोत्सर्जन के प्रक्रम के द्वारा बहुत ज़्यादा जल निर्मुक्त करते हैं। पादप मिट्टी में से खनिज पदार्थों और जल को अवशोषित करते हैं। अवशोषित किया गया सारा जल पौधों के द्वारा उपयोग नहीं किया जाता। पत्तियों की सतह पर उपस्थित रंध्रों या स्टोमेटा में से यह जल वाष्पोत्सर्जन की प्रक्रिया के द्वारा वाष्पित हो जाता है।
पत्तियों में से जल के वाष्पन से एक खिंचाव विकसित होता है। यह खिंचाव पौधों में जड़ों के द्वारा जल के अवशोषण में मदद करता है। वाष्पोत्सर्जन पौधों को ठंडा रखने में भी सहायक होता है। चलिए बच्चों, अब हम इस पाठ की दोहराई करते हैं। परिसंचरण तंत्र में हृदय और रक्त वाहिनियां होती हैं। शरीर में से अपशिष्ट पदार्थों को बाहर निकालने के प्रक्रम को उत्सर्जन कहते हैं। पादपों में पदार्थों का परिवहन जाइलम व फ्लोएम के द्वारा होता है। आइए बच्चों, अब मैं आपसे कुछ प्रश्न पूछूँगी और मुझे उम्मीद है कि आपको इनके उत्तर आते होंगे। सबसे पहला प्रश्न है, रक्त के भाग कौन-कौन से हैं? जी हाँ, लाल रक्त कणिकाएँ या लाल रक्त कोशिकाएँ, श्वेत रक्त कोशिकाएँ और पट्टिकाणु या प्लेटलेट्स। दूसरा प्रश्न, रक्त का लाल रंग किस वर्णक की उपस्थिति के कारण होता है? जी हाँ, रक्त का लाल रंग हीमोग्लोबिन की उपस्थिति के कारण होता है। प्रश्न तीन, जब हमें चोट लगती है तो रक्त का कौन सा भाग रक्त को बहने से रोकने में सहायता करता है? जी हाँ बच्चों, प्लेटलेट्स या पट्टिकाणु रक्त का थक्का बनाकर चोट लगे भाग से रक्त को बहने से रोकते हैं। चौथा प्रश्न, सामान्य मनुष्य की हृदय स्पंद दर कितनी होती है? बच्चों, सामान्य मनुष्य की हृदय स्पंदन दर 70 से 80 प्रति मिनट होती है। पांचवा प्रश्न, हृदय स्पंद नापने के लिए चिकित्सक किस उपकरण का उपयोग करते हैं? जी हाँ बच्चों, आप सबने देखा होगा डॉक्टर्स के गले में स्टेथोस्कोप होता है। इस स्टेथोस्कोप का उपयोग चिकित्सक हृदय स्पंद को आवर्धित कर कर सुनने में काम में लेते हैं। चलिए बच्चों, अब हम मिलान करते हैं। आपने मिलान करना है रंध्र, जाइलम, फ्लोएम, हीमोग्लोबिन, मानवीय हृदय, वृक्क या गुर्दे, इन्हें हमने मिलान करना है। कॉलम बी में, कॉलम बी में हमारे पास हैं चार कक्ष, वाष्पोत्सर्जन, पौधों में भोजन का परिवहन, पौधों में जल का परिवहन, मानवीय उत्सर्जन तंत्र का भाग और लाल रक्त कोशिकाओं में। जब हम कॉलम एक को कॉलम दो से मिलाते हैं तो रंध्र वाष्पोत्सर्जन के लिए काम में लाए जाते हैं। जाइलम पौधों में जल का परिवहन करता है। फ्लोएम पौधों में भोजन का परिवहन करता है। हीमोग्लोबिन लाल रक्त कोशिकाओं में पाया जाता है। मानवीय हृदय में चार कक्ष पाए जाते हैं और वृक्क या गुर्दे मानवीय उत्सर्जन तंत्र का भाग हैं। तो बच्चों, इसी के साथ हमारा यह अध्याय समाप्त होता है और मैं आशा करती हूँ कि आप सभी को यह अध्याय समझ आया होगा। बच्चों, आप तंदुरुस्त रहें, पढ़ते रहें और बढ़ते रहें। धन्यवाद।